प्रादेशिक समाचार एकांश भोपाल से प्रस्तुत है बालाघाट जिले की चिट्ठी। आलेख श्रीनिवास चौधरी, वाचन स्वर धारणा सचदेव। बालाघाट जिले में मुख्यमंत्री लाडली बहना योजना के अंतर्गत पात्र महिलाओं के ऑनलाइन आवेदन भरने का काम किया जा रहा है। कल तक जिले में दो लाख पैंसठ हजार से अधिक महिलाओं के आवेदन ऑनलाइन पोर्टल पर दर्ज किए जा चुके हैं। मुख्यमंत्री लाडली बहना योजना के अंतर्गत तेईस से साठ वर्ष की आयु की विवाहित, विधवा, परित्यक्ता महिलाओं को हर माह एक हजार रुपए की राशि प्रदान की जाएगी। दस जून 2023 से इस योजना की राशि महिलाओं को प्रारंभ हो जाएगी और हर माह की दस तारीख को यह राशि महिलाओं के खाते में जमा की जाएगी। सीईओ आरसी पटले ने वीसी के माध्यम से जिले के सत्रह शाखा प्रबंधकों, सुपरवाइजर, संस्था प्रबंधकों की बैठक ली। इस दौरान श्री पटले ने वर्ष 2023-24 हेतु अल्पावधि फसल ऋण हेतु समितियों की सामान्य साख सीमा स्वीकृति, ऋण वसूली, अग्रिम भंडारण, समितियों के निरीक्षण, डॉर्मेंट खातों की रिकन्सिलेशन सहित अन्य महत्वपूर्ण विषयों की विस्तार से समीक्षा करते हुए आवश्यक दिशा निर्देश दिए। दिनांक 11 अप्रैल को जिला विधिक सेवा प्राधिकरण बालाघाट के अंतर्गत शासकीय शाला में स्वास्थ्य शिविर और कानूनी जागरूकता कार्यक्रम का आयोजन ग्राम हीरापुर में किया गया, जिसमें जिला अपर सत्र न्यायाधीश आसिफ अब्दुल्ला की अध्यक्षता में स्वास्थ्य और महिला संबंधित कानून के बारे में विस्तार पूर्वक जानकारी दी गई। बालाघाट संसदीय क्षेत्र के अंतर्गत आम नागरिकों और खिलाड़ियों में खेल के प्रति उत्साह को देखते हुए इस बार 18 से 24 अप्रैल 2023 तक जिले में विकास खंड स्तर पर और जिला स्तर पर सांसद खेल स्पर्धा कबड्डी प्रतियोगिता का आयोजन किया जाएगा। प्रतियोगिता के आयोजन के लिए कलेक्टर डॉक्टर गिरीश कुमार मिश्रा द्वारा विकास खंडवार तिथियां निर्धारित की गई हैं। विकास खंड स्तर पर स्थानीय खेल निकाय, ग्राम पंचायतें, खेल क्लब, महाविद्यालय और खेल संघों की टीमों के बीच प्रतियोगिता आयोजित की जाएगी। इस प्रतियोगिता में 16 से 25 वर्ष आयु वर्ग के महिला और पुरुष खिलाड़ी भाग ले सकते हैं। आयुष मंत्रालय भारत सरकार और संचालनालय आयुष मध्य प्रदेश भोपाल के निर्देशानुसार राष्ट्रीय आयुष मिशन योजना अंतर्गत लोक स्वास्थ्य सेवा संबंधी क्रियाकलाप के तहत विश्व होम्योपैथिक दिवस दो सौ अड़सठवें हैनीमैन जयंती 10 अप्रैल को मनाई गई। इस मौके पर होम्योपैथिक चिकित्सकों में क्षमता विस्तार हेतु कार्यक्रम और समुदाय के स्वास्थ्य में प्रमाण आधारित होम्योपैथिक चिकित्सा को बढ़ावा देने हेतु कार्यक्रम का आयोजन किया गया। कलेक्टर डॉक्टर गिरीश कुमार मिश्रा की अध्यक्षता में 11 अप्रैल को कलेक्ट्रेट सभाकक्ष में जिला उपार्जन समिति की बैठक का आयोजन किया गया। बैठक में रबी विपणन वर्ष 2023-24 में किसानों से समर्थन मूल्य पर गेहूं, चना, सरसों और मसूर के उपार्जन के संबंध में चर्चा की गई और अधिकारियों को आवश्यक दिशा निर्देश दिए गए। बैठक में कलेक्टर डॉक्टर मिश्रा द्वारा निर्देशित किया गया कि रबी विपणन वर्ष 2023-24 में किसानों की सुविधाओं को दृष्टिगत रखते हुए उपार्जन केंद्रों पर सभी व्यवस्थाएं हो जाएं।
मध्यप्रदेश शासन के आयुष और जल संसाधन राज्य मंत्री रामकिशोर नानो कावरे द्वारा परसवाड़ा विधानसभा क्षेत्र के अंतर्गत आने वाले गांगुलपारा जलाशय सिंचाई योजना की नहरों के सीमेंटीकरण, सुदृढ़ीकरण, मरम्मत कार्य के लिए जल संसाधन विभाग से विशेष मरम्मत कार्य अंतर्गत चार करोड़ सत्ताईस लाख उनचास हजार रुपए की राशि स्वीकृत कराई है। नहरों के सुधार और मरम्मत होने से जलाशय के पानी से अतिरिक्त भूमि की सिंचाई होगी और पानी का अपव्यय भी रुकेगा। सुधीर कुमार, कमांडेंट 123 बटालियन केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल के नेतृत्व में कोविड 19 प्रोटोकॉल का पालन करते हुए वाहिनी का तैंतीसवां स्थापना दिवस दिनांक 8 अप्रैल को हर्षोल्लास के साथ मनाया गया। इस अवसर पर वाहिनी में विविध सांस्कृतिक कार्यक्रम और खेलकूद प्रतियोगिताओं का आयोजन किया गया। मध्यप्रदेश शासन के आयुष और जल संसाधन राज्य मंत्री रामकिशोर कावरे ने पिछले दिनों जिला चिकित्सालय में राष्ट्रीय स्वास्थ्य मद की तेईस लाख रुपए की राशि से बने मॉडल डीईआईसी भवन जिला शीघ्र हस्तक्षेप केंद्र का लोकार्पण किया। जिले में बंधक श्रम अधिनियम उन्नीस सौ छिहत्तर के अंतर्गत बंधक श्रमिक और बाल मजदूरी के प्रति जन जागरूकता के लिए श्रम विभाग द्वारा बंधक श्रम सप्ताह में जन जागरण अभियान चलाया गया। बालाघाट में रामनवमी के अवसर पर नगर में भव्य शोभा यात्रा निकाली गई। इसमें हजारों की संख्या में श्रद्धालु शामिल हुए और भक्ति गीतों पर बच्चे और बूढ़े सभी झूमते हुए दिखे। जिले की चिट्ठी समाप्त हुई।